Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. तो आज भी हम एक interview की हेल्प से कुछ इंग्लिश के स्ट्रक्चर्स, वर्ड्स सीखने वाले हैं और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कोई नोटपैड या पेन लेकर बैठ जाइए ताकि आप कुछ ऐसी चीज़ें लिख सको जो आप अपनी कन्वर्सेशन में ऐड कर सकते हो, जो आप अभी तक नहीं यूज़ करते आए थे, और ऐसी ही चीज़ों से आपकी ओवरऑल कम्युनिकेशन भी इंप्रूव होती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला सेंटेंस है, मेरे माता पिता ने अलग होने का फैसला किया। तो ये साफ साफ दिख रहा है कि पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है। पास्ट इंडेफिनिट में क्या होता है, डिड लगता है, और अगर सेंटेंस सिंपल हो तो डिड छुपता है एक्शन में और सेकंड फॉर्म बन जाती है। सो फॉर्मूला क्या होता है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, अगर सिंपल सेंटेंस है तो। सो, मेरे माता पिता ने अलग होने का फैसला किया। अब यहाँ पे डूअर कौन है, करने वाला कौन है, मेरे माता पिता। So doer main word action, सबसे पहले मेरे माता पिता, my parents, ठीक है जी, my mom dad लिखने की ज़रूरत नहीं है, my parents. अब मेन वर्ड आएगा जो कि है डिड, और एक्शन आएगा यहाँ पे फैसला करना है, action. So my parents did decide आना चाहिए, लेकिन सिंपल है तो डिड छुपेगा एक्शन में और उसकी सेकंड फॉर्म बन जाएगी। सो my parents decided कि मेरे माता पिता ने फैसला किया। किस चीज़ का फैसला किया वो बाद में आ जाएगा। That they want to get separated, कि वो अलग होना चाहते हैं, ठीक है, that they want to get separated. अब सेपरेट की जो फॉर्म है ये चेंज क्यों है, क्योंकि वो सेपरेट का मतलब तो होता है सिर्फ अलग, लेकिन अलग हो जाना जो उस फॉर्म के अंदर आ गए। सो मैंने बताया हुआ है ऐसी जगह पे फॉर्म चेंज हो जाती है। जैसे कि अगर किसी मैं इंसान को कोई सरप्राइज़ देता हूँ तो मैं उसको सरप्राइज़ में एक बाइक दे रहा हूँ, तो जो सरप्राइज़ है वो बाइक है, लेकिन जब मैं उसको दूंगा और वो जो सरप्राइज़ मिलने के बाद जो उसकी कंडीशन होगी, so he will be surprised. तो ऐसी जगह पर फॉर्मेशन चेंज हो जाती है, सरप्राइज्ड ईडी लग जाएगा, उसकी फॉर्म चेंज हो जाएगी। सो मेरे माता पिता ने अलग होने का फैसला किया, my parents decided that they want to get separated, कि वो अलग होना चाहते हैं। सो सेकंड वाला सेंटेंस जो है ये मैंने प्रेजेंट इंडेफिनिट में ले लिया, ठीक है, इस तरीके से। दरअसल मेरे पापा ने फैसला किया कि वो हमसे अलग होना चाहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे भी वही दोनों सेंटेंसेस हैं। पहला, दरअसल मेरे पापा ने फैसला किया, तो ये जो सेंटेंस है ये आपका है पास्ट इंडेफिनिट, और अगला जो है कि वो हमसे अलग होना चाहते हैं, ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है जी। तो दरअसल के लिए हम लगाएंगे एक्चुअली, उसको लगा के साइड में रख दो। मेरे पापा ने फैसला किया, सो वही डूअर मेन वर्ड एक्शन, फैसला किसने किया, my dad, और फिर मेन वर्ड did, और एक्शन है फैसला करना, डिसाइड, लेकिन डिड छुपेगा डिसाइड में। My dad decided, मेरे पिता ने फैसला किया, दैट कि वो हमसे अलग होना चाहते हैं। अब ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, वो हमसे अलग होना चाहते हैं। तो यहाँ पे do does का यूज़ होगा। अब जो पिता है वो सिंगुलर है तो डस का यूज़ होगा, ना नेगेटिव है ना क्वेश्चन है, फॉर्मेशन सेम रहेगी डूअर मेन वर्ड एक्शन। वो हमसे अलग होना चाहते हैं, इसमें डूअर कौन है, वो। सो ही ठीक है, ही लग गया, फिर मेन वर्ड लगेगा डज। एक्शन क्या है यहाँ पे? चाहना, वांट टू, लेकिन डज छुप गएगा वांट टू के अंदर, वांट्स टू बन जाएगा। ही वांट्स टू, वो चाहते हैं। He wants to get separated, वो अलग होना चाहते हैं फ्रॉम अस, हमसे, ठीक है। सो दरअसल मेरे पापा ने फैसला किया कि वो हमसे अलग होना चाहते हैं। Actually my my dad decided that he wants to get separated from us. अब मुझे बाहर जाना पड़ा, ये जो सेंटेंस है ये आपका पास्ट इंडेफिनिट। तो यहाँ पे कोई चीज़ करनी पड़ी तो ये तो मजबूरी है, राइट। तो have to has to का यूज़ करते हैं और पास्ट की बात चल रही है तो हैड टू आ जाएगा। I had to go, मुझे जाना पड़ा, आउट बाहर। I had to go out, मुझे बाहर जाना पड़ा। And try to earn money, और पैसे कमाने की कोशिश करनी पड़ी, ठीक है। ट्राई टू अर्न मनी किस चीज़ के लिए? टू सपोर्ट माई फैमिली, ठीक है, टू सपोर्ट माई फैमिली, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, अपने आ, परिवार का साथ देने के लिए, ठीक है जी। तो पूरा सेंटेंस बना, अब मुझे बाहर जाना पड़ा और अपने परिवार का साथ देने के लिए पैसे कमाने की कोशिश करनी पड़ी। So now I had to go out and try to earn money to support my family. आप यहाँ पे इन ऑर्डर टू का भी यूज़ कर सकते हैं, जो मैंने एक वीडियो बनाई हुई है कि इन ऑर्डर टू हम किस तरह से यूज़ करते हैं। सो यहाँ पे वही एक फॉर्मेशन आ रही है, यहाँ पे आ जाता sentence I had to go out and try to earn money in order to support my family, ठीक है, ऐसे भी ये सेंटेंस बन सकता था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मेरी कजन्स एयरलाइंस उद्योग में है। अब ये उद्योग मतलब इंडस्ट्री, सो एयरलाइंस इंडस्ट्री में है। अब ये जो सेंटेंस है कि मेरी कजन्स एयरलाइन इंडस्ट्री में है, ये सेंटेंस है आपका सिंपल प्रेजेंट, इसमें कुछ एक्शन ही नहीं है, ठीक है, और यहाँ पे ना नेगेटिव है ना क्वेश्चन है। तो इसकी फॉर्मेशन क्या होती है, किसके बारे में बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड और फिर वो उसकी कंडीशन क्या है, ठीक है। तो मेरे कज़न्स एयरलाइन इंडस्ट्री में है। अब यहाँ पे किसके बारे में बात कर रहे हैं, माई कज़न्स, मेरे कज़न्स के बारे में। अब इज़ एम आर में से आएगा आर, क्योंकि कज़न्स ज़्यादा हैं, ठीक है। सो माई कज़न्स आर, अब उनकी क्या कंडीशन है, वो एयरलाइन उद्योग में है, ठीक है। So my cousins are in airline industry, ठीक, मेरी मेरी कज़न्स एयरलाइन उद्योग में है। My cousins are in airline industry, वो एयर होस्टेस हैं, ठीक है जी। एयर होस्टेस कौन होते हैं, जो प्लेन में सर्व करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है, ये तो वो एयर होस्टेस है। अब यहाँ पे जो सेंटेंस है ये भी आपका सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस है। तो किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है। सो वो एयर होस्टेस है। अब यहाँ पे वे मतलब सारे कजन्स की बात कर रही है। सो दे, दे, दे के साथ लगेगा is M R में से आर, दे आर क्या है वो, air hostess. So they are air hostess, ठीक है। सो मेरी कजन्स एयरलाइन उद्योग में है, वो एयर होस्टेस है। My cousins are in airline industry, they are air hostess. ये अच्छा पैसा देने वाली नौकरी लगती है। अब देखो ये लगती कैसे है, ना तो ये फील करके लगती है, ठीक है, मतलब ये देख के लग रही है एक तरीके से। तो ऐसी जगह पे हम सीम का यूज़ करते हैं। मैंने लगने वाली वीडियो में कई बार बताया हुआ है, कोई चीज़ हमें छू कर लगती है, कोई चीज़ सोच कर लगती है, मतलब छू के लगा तो इट फील्स लाइक, ठीक है। सो, uh, किसी को देख के लगा लुक्स लाइक, कोई चीज़ स्मेल करके लगी स्मेल्स लाइक। यहाँ पे क्या चीज़ लगी मतलब उसको देख के इसको लग रहा है कि यार ये जो यहाँ पे ना अच्छा पैसा मिलता है, सो ये अच्छा पैसा देने वाली नौकरी लगती है। अब सेंटेंस पता है कौन सा, ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट ही रहेगा। सो, uh, जो लग, मतलब कि पहले डूअर यहाँ पे कौन है, जो लगती है दिस, ठीक है, ये, ये दिस, फिर डज आएगा, डज। अब लगने के लिए सीम लाइक, लेकिन सीम के अंदर डज छुपा हुआ है, ठीक है। सो दिस सीम्स लाइक, ये लगती है a good paying job, it seems like a good paying job. अब पे के अंदर I N G क्यों लगा है, अच्छा पैसा देने वाली, ठीक है। तो ने नानी का सेंस मैंने बताया खेलना सेहत के लिए अच्छा होता है, तो playing is good for health. So this seems like a good paying job, अच्छा पैसा देने वाली नौकरी, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से लगा है। जैसे कि मैं बोलूँ ना, ही लुक्स लाइक आमिर खान, कि वो आमिर खान की तरह लगता है, तो लुक के अंदर एस जो लग रहा है ये डज छुपा हुआ है। अगर मैं बोलूँ कि नहीं यार नहीं लगता वो आमिर खान जैसा, so he does not look like आ जाएगा, वो एस हट जाएगा क्योंकि डज बाहर आ गया। तो यहाँ पे ये अच्छा पैसा देने वाली नौकरी लगती है, this seems like a good paying job. मैंने तय किया, अब ये जो सेंटेंस है इतना सा मैंने तय किया, ये है आपका past indefinite sentence. So I did decide आना चाहिए, लेकिन सिंपल है तो डिसाइड के अंदर डिड छुप गया, I decided, ठीक है। So doer main word action, I decided, मैंने तय किया, मतलब मैंने फैसला किया कि दैट अब मैं एयर होस्टेस बनने वाली हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आप चाहो सो will be का भी यूज़ कर सकते हो, now I will be a, like I will be an air hostess, आप ऐसे भी इस चीज़ को बोल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे हम गोइंग टू, कोई चीज़ होने वाली है, अब कोई चीज़ अगर बिल्कुल नेक्स्ट मोमेंट पे होने वाली है, अगले सेकंड होने वाली है, तो अबाउट टू, कोई चीज़ होने वाली है, मैं अपना बिजनेस शुरू करने वाला हूँ, अभी तो नहीं कर रहा, शायद अगले हफ्ते या अगले महीने अगले साल, सो ऐसी जगह पे हम गोइंग टू का यूज़ करते हैं। अब मैं एयर होस्टेस बनने वाली हूँ, now I am going to, ठीक है, I am going to क्या होना है, I am going to be, मैं बनने वाली हूँ क्या, I I am going to be an air hostess, अब मैं एयर होस्टेस बनने वाली हूँ, ठीक। तो पूरा सेंटेंस बना, मैंने तय किया कि अब मैं एयर होस्टेस बनने वाली हूँ, I decided that now I am going to be an air hostess. लेकिन तब मेरा वजन 100 किलो से ज़्यादा था, ठीक है। ये सेंटेंस कौन सा है, आ, ये सेंटेंस में कोई एक्शन नहीं है, ठीक है, इसकी मेरा वजन 100 किलो से ज़्यादा था, कोई एक्शन नहीं है इसके अंदर, तो ये सेंटेंस बनेगा आपका simple past sentence. Simple past में हम वॉज वर का यूज़ करते हैं, लेकिन तब इसके लिए मैंने लगा दिया बट then, अब सेंटेंस बचा मेरा वज़न 100 किलो से ज़्यादा था, ठीक है। तो ये सेंटेंस की फॉर्मेशन वही आएगी, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर उसकी क्या कंडीशन थी। तो मेरा वज़न 100 किलो से ज़्यादा था, इसमें किसकी बात कर रहे हैं, मेरी, सो आई, फिर आई के साथ लगेगा वॉज, I was. अब क्या थी मेरी कंडीशन, वज़न 100 किलो से ज़्यादा था, so more than 100 kgs of weight, so I was more than 100 kgs of weight, ठीक है, कि मेरा वज़न 100 किलो से ज़्यादा था, ठीक। लेकिन तब के लिए मैंने बट then लगा दिया, तो पूरा सेंटेंस बना लेकिन तब मेरा वज़न 100 किलो से ज़्यादा था, but then I was more than 100 kgs of weight, ठीक है। और कोई भी 100 किलो की एयर होस्टेस को काम पर नहीं रखता। अब ये जो सेंटेंस है यहाँ पे आप वुड का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, कि एक अंदाज़ा वैसे लगा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे इसने अंदाज़ा लगाने की जगह ना इस चीज़ को इस तरीके से बोला है कि वो एक्शन है, कि ऐसा कोई नहीं करता, ठीक है। तो ये जो सेंटेंस बना कि कोई भी नहीं रखता, तो ये सेंटेंस बना दिया यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट के फॉर्म में, और यहाँ पे रखने को हमने एक्शन ले लिया। अब काम पर रखने को हम क्या बोलते हैं, ये एक्शन जो होता है काम पर रखना किसी को, तो वो हायर करना होता है, राइट। तो यहाँ पे जो एक्शन है वो है हायर, ठीक। लेकिन और कोई भी, और के लिए मैंने एंड लगाया, साइड में रख दो। सेंटेंस है कोई भी 100 किलो की एयर होस्टेस को काम पर नहीं रखता, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, do does लगेंगे। अब यहाँ पे वही फॉर्मेशन है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, क्योंकि सिंपल है, ठीक है। सिंपल कैसे है, नहीं आ रहा है मान लिया, लेकिन कोई भी नहीं के लिए हम नोबडी लगा देंगे, और जब नोबडी लगाया तो वो डूअर बन गया और उसमें फिर नॉट लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो कोई नहीं रखता है 100 किलो वाली एयर होस्टेस को काम पर। सो डूअर कौन है, नोबडी। और नोबडी, एवरीबडी, ये चीज़ें होती हैं, एनीवन, ये हम हमेशा सिंगुलर ट्रीट करते हैं। सो नोबडी, फिर डज आएगा, फिर एक्शन आएगा हायर, लेकिन सिंपल है तो डज छुप गया हायर के अंदर, नोबडी हायर्स, कोई हायर नहीं करता है। अब ये नेगेटिव है लेकिन नॉट नहीं निकलेगा बाहर क्योंकि नोबडी लग गया। सो नोबडी हायर्स, कोई हायर नहीं करता है अ हंड्रेड के जी एयर होस्टेस, एक 100 किलो की एयर होस्टेस, ठीक। सो और कोई भी 100 किलो की एयर होस्टेस को काम पर नहीं रखता है, तो वो हायर करना, and nobody hires a hundred K G air hostess. इस बीच मैं एक कॉल सेंटर में नौकरी कर रही थी। अब ये तो समझ में आ रहा होगा, ये तो सिंपल आपका पास्ट कॉन्टीन्यूस सेंटेंस है कि कोई काम मैं कर रहा था, कोई काम हो रहा था, तो वॉज वर का यूज़ होगा और कोई भी कॉन्टीन्यूस सेंटेंस होता है सो एक्शन की first form plus I N G आएगी ही आएगी, ठीक है। इसी बीच के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मीन वाइल, ठीक है, इसी दौरान, इसी बीच। So meanwhile, in the mean time भी कई जगह आप देख सकते हो, लेकिन मीन वाइल ज़्यादा कॉमन है। सो मीन वाइल, इसी बीच, उसको साइड में रख दो, मैं एक कॉल सेंटर में नौकरी कर रही थी, ये सेंटेंस है आपका past continuous. So doer main word action, doer कौन है, मैं, आई, मेन वर्ड लगेगा वॉज, एक्शन क्या है यहाँ पे, करना, ठीक है। सो डूइंग, डू में I N G लगा हुआ है। I was doing a job, मैं एक नौकरी कर रही थी, इन अ कॉल सेंटर, एक कॉल सेंटर में, ठीक है। तो पूरा सेंटेंस बना, इस बीच मैं एक कॉल सेंटर में नौकरी कर रही थी। Meanwhile I was doing a job in a call centre.
मैंने कुछ वजन कम, कम करने का फैसला किया। अब यहाँ पे वही फैसला किया मतलब आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड एक्शन, मैंने किया, डूअर मैं हूँ, आई, फिर डिड, फिर एक्शन है फैसला करना, डिसाइड। डिड छुपेगा क्योंकि सेंटेंस सिंपल है। I decided, ठीक है, मैंने फैसला किया कुछ वजन कम करने का। I decided to lose some weight, ठीक है, मुझे लग रहा है यहाँ पे लूज़ की स्पेलिंग गलत है। I decided to lose some weight, मैंने कुछ वजन कम करने का फैसला किया। कुछ समय बाद मैंने ऑडिशन देना शुरू कर दिया, ठीक है, कुछ समय बाद, आफ्टर सम टाइम, ये लगा के साइड में रख दो, कुछ समय बाद आफ्टर सम टाइम मैंने ऑडिशन देना शुरू कर दिया। अब ये सेंटेंस भी आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है। सो आई मतलब मैंने शुरू कर दिया, तो डूअर मेन वर्ड एक्शन, आई फिर डिड, अब एक्शन क्या है, शुरू करना, स्टार्ट, सिंपल है, डिड छुप गया स्टार्ट के अंदर और वो स्टार्टेड बन गया। I started, मैंने शुरू कर दिया, क्या करना शुरू कर दिया, ऑडिशन देना। अब यहाँ पे देखो दे के अंदर ना लगा हुआ है, ठीक है, देना करना मैंने वही बताया था, ऐसे जगह में I N G लगता है। सो I started, मैंने शुरू कर दिया गिविंग ऑडिशंस, ऑडिशंस देना, ठीक है। अब यहाँ पे टू अगर लगा देते तो हम हटा सकते थे I N G, I started to give auditions, ऐसे भी सेंटेंस को बना सकते थे, लेकिन ये फॉर्मेशन आपको स्पोकन में सबसे ज़्यादा मिलेगी instead of using of to, ठीक है। So after some time I started giving auditions, कुछ समय के बाद, कुछ टाइम के बाद मैंने ऑडिशंस देना शुरू कर दिया। कुछ की बहुत अजीब मांग थी, मतलब जो कास्टिंग डायरेक्टर्स थे या कुछ भी थे, तो कुछ की बहुत अजीब मांग थी। Some had very weird demands, ठीक है। अब यहाँ जो देखो किसी का कुछ था, किसी का कुछ है, ऐसी जगह पे जो एक्शन होता है ना वो हम हैव लेकर चलते हैं, ठीक है जी। अगर प्रेजेंट की बात चल रही है, प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है कि मैं ये रखता हूँ वो वो रखता हूँ, यहाँ पे भी हैव ही होता है, लेकिन अगर हैव के अंदर डस छुप गया तो वो हैज़ बन जाता है कि उसके पास पेन है, he has a pen, उसके पास पेन नहीं है, he does not have a pen, does बाहर आ गया तो वो हैज़ का हैव बन जाता है, ठीक है। सेकंड, यहाँ पे अगर पास्ट की बात चल रही है तो वो हैव के अंदर डिड छुपा हुआ होता है, इसीलिए वो हैड बन जाता है, ठीक है। कुछ की बहुत अजीब डिमांड थी, सो यहाँ पे doer main word action, doer कौन है यहाँ पे, कुछ, ठीक है, सम, कुछ लोग मतलब सम पीपल, उस तरीके से सम, फिर आएगा यहाँ डिड, और यहाँ पे एक्शन है उनकी कुछ थी तो सम did have, लेकिन सिंपल है तो डिड छुप गया हैव के अंदर, और सम हैड, ठीक है, वेरी वियर्ड डिमांड्स, काफ़ी अजीब मांग, ठीक है, कुछ की बहुत अजीब मांग थी, इस तरीके से सेंटेंस बना। अगर इसका नेगेटिव बनाओगे ना तो did not have बनेगा, क्योंकि हैड में से डिड निकल के आ गया, सॉरी have में से जो है वो डिड बाहर निकल के आ गया, तो हैड का दोबारा से हैव बन जाएगा, ठीक। सो कुछ की बहुत अजीब आ, मांग थी, some had very weird demands.
और वो एक संघर्ष था, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस है ये है आपका सिंपल पास्ट, इसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ एक चीज़ की बात चल रही है। वो एक संघर्ष था, क-, संघर्ष करने की बात नहीं चल रही है, तो वो ये सेंटेंस हो गया आपका सिंपल पास्ट वाला सेंटेंस। सो और को मैंने एंड लगाया, साइड में रख दिया, सेंटेंस बचा वो एक संघर्ष था। तो किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड और फिर वो क्या थी, तो वो एक संघर्ष था, वो की बात चल रही है तो यहाँ पे इंसान नहीं है, इसलिए हम यूज़ करेंगे दैट। फिर मेन वर्ड आएगा वॉज, अब वो क्या था, अ स्ट्रगल, एक संघर्ष, ठीक। सो और वो एक संघर्ष था, and that was a struggle. एक दिन मेरे पास यह कहते हुए फ़ोन आया कि एक शूट है। बहुत सारी चीज़ें इस सेंटेंस में आपको सीखने को मिलेंगी। और एक दिन, एंड वन डे, इसको रख के लगा के साइड में रख दो। वन डे मेरे पास यह कहते हुए एक फ़ोन आया। अब मैंने ये चीज़, अ, एक आईएनजी वाली जो वीडियो बनाई थी, मैंने उसमें ये चीज़ क्लियर बताई हुई थी कि आईएनजी का एक यूज़ ये होता है कि मैंने कोई चीज़ करते हुए किसी को देखा, मतलब मैं नहीं कर रहा था, मैंने देखा किसी को कोई चीज़ करते हुए। जैसे कि मैं बोलूँ कि I saw him playing, मतलब मैंने देखा था उसको खेलते हुए, ठीक है, कि वो खेल रहा था और मैंने देखा, ऐसे। तो कोई चीज़ करते हुए ऐसी जगह पे आईएनजी का यूज़ होता है। So I got a call, ये सेंटेंस हुआ पास्ट इंडेफिनिट कि मेरे पास एक फ़ोन आया, मेरे पास एक कॉल आया। I did get a call, simple है, डिड छुप गया गेट के अंदर। रिसीव भी आप लगा सकते हो, I received a call, मेरे पास एक कॉल आया। यह कहते हुए, सेइंग that, समझ रहे हो, तो यहाँ पे ये कहते हुए, सेइंग that, मैंने उसको देखा, I saw him playing, मैंने उसको खेलते हुए देखा, मेरे पास एक कॉल आया ये कहते हुए, I got a call saying that, क्या कहते हुए, एक शूट है। अब देखो यहाँ पे जैसे ये सेंटेंस के बारे में मैंने कई बार बताया हुआ है, किसी चीज़ की एग्जिस्टेंस प्रेजेंस की जब आप बात करते हैं, मेरे बैग में एक पेन है, छत पे ये रखा हुआ है, फ्रिज के अंदर बोतल है, ऐसे सेंटेंस आप देयर से बनाइए, आराम से बन जाएंगे, ठीक है। देयर के तुरंत बाद आएगी हमारी मेन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब जिसको बोलते हैं, और फिर जिस चीज़ की बात चल रही है, ठीक है। तो सेंटेंस है कि एक शूट है, सो देयर से बनाया there, shoot singular है, सो there is, अब क्या है shoot, there is a shoot, ठीक है जी। सेंटेंस बिल्कुल सिंपल लगा, ऐसे ही बन जाएगा। सो एक दिन मेरे पास यह कहते हुए एक फ़ोन आया कि एक शूट है। One day I got a call saying that there is a shoot, और हम चाहते हैं कि आप ऑडिशन के लिए आएँ। अब जो पहला है हम चाहते हैं, और के लिए एंड लगाओ, साइड में रख दो। सेंटेंस है हम चाहते हैं, ये सेंटेंस है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, हम चाहते हैं, ताहती है वाला सेंस भी समझ में आ रहा है, ठीक है। सो डूअर मेन वर्ड एक्शन, डूअर कौन है, हम, वी, अ, उसके साथ मेन वर्ड आएगा do, action आएगा चाहना, वांट, हम चाहते हैं, लेकिन सिंपल है तो डू छुप गया वांट के अंदर और कोई चेंज नहीं आएगा। We want, हम चाहते हैं कि आप ऑडिशन के लिए आएँ। अब इस की के लिए आप चाहो तो दैट लगाओ, चाहो तो इग्नोर कर दो, ठीक है।
आप ऑडिशन के लिए आएँ। अब हम किसी से जब कुछ चाहते हैं, ठीक है, तो इसकी एक फॉर्मेशन आप समझ लो। जैसे कि मैं चाहता हूँ कि आप मेरी बात ध्यान से सुनो। सो सबसे पहले तो मैंने बता दिया कि मैं चाहता हूँ, I want. अब किससे चाहता हूँ वो आएगा, फिर टू आएगा, फिर क्या चाहता हूँ वो आएगा। किससे चाहता हूँ, फिर टू और फिर क्या चाहता हूँ। मैं बोल रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ कि आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनो। सो I want, किससे? आपसे, यू, फिर टू, अब क्या चाहता हूँ ध्यान से सुनो मेरी बात, listen to me carefully. So I want you to listen to me carefully. अब यहाँ पे सेंटेंस क्या है, हम चाहते हैं कि आप ऑडिशन के लिए आएँ। सो we want, हम चाहते हैं, किससे? आपसे। We want you, फिर टू, अब क्या चाहते हैं, ऑडिशन के लिए आए। We want you to come for the audition. ठीक है, समझ गए इस चीज़ को। सो, और हम चाहते हैं कि आप ऑडिशन के लिए आएँ, and we want you to come for the audition. आप इस तरीके के दो चार सेंटेंसेस बना के देखो, बहुत आसानी से बन जाएंगे। ठीक है, तुम्हें पता है कि ये सलमान खान के साथ है। अब जैसे हम हिंदी में भी कई बार बोलते हैं, यार पता है क्या हुआ, पता है उसका, उसकी लड़ाई हो गई। तो ये जो पता है ये हिंदी में भी बहुत कॉमन होता है और इंग्लिश में भी बहुत कॉमन होता है। You know, you know, you know बहुत बोला जाता है। ठीक है, आप देखेंगे तो कोई भी, चाहे कोई interview देखिए, कुछ भी देखिए, you know कई बार बोला जाता है। एक गैप फिलर के तौर पे यूज़ होता है ये, कि जहाँ पे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है और मुझे कुछ टाइम चाहिए तो मैं वहाँ पे you know something इस, इस तरीके से मैं बात कर लेता हूँ। ठीक, सो you know, अब क्या आपको पता है कि ये सलमान खान के साथ है। अब ये जो सेंटेंस है ये हो गया आपका सिंपल प्रेजेंट, मतलब इस मूवी की बात चल रही है जो ऑडिशन जिसके के लिए देने के लिए जा रही है, उसके ऑडिशन की बात, उस मूवी की बात चल रही है। सो ये सलमान खान के साथ है, ये हो गया आपका सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस। सो किसकी बात चल रही है, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है। सो ये सलमान खान के साथ है, ये की बात चल रही है। सो it, फिर मेन वर्ड is, अब वो क्या है, सलमान खान के साथ है। So with Salman Khan, so it is with Salman Khan. तो पूरा सेंटेंस बना, तुम्हें पता है कि ये सलमान खान के साथ है, you know it is with Salman Khan. मैं ऐसी थी, अब जैसे ये हम बोलते हैं ना कि यार मतलब मैं तो ऐसा हो गया कि अ, क्या हो रहा है ये, इस तरीके से। सो इस चीज़ में हम बोलते हैं I was like, ऐसे, I was like, ठीक है। तो ये जो चीज़ होती है ना I was like, अब जैसे किसी ने मान लो मुझे फ्यूचर की बात बोली कि अगर मान ले तेरे सामने एक मतलब एकदम से तेरी कोई लॉटरी लग जाए तो क्या होगा, मतलब भाई मैं तो ऐसा हो जाऊंगा जैसे पागल। So I will be like, like a mad person, so I will be like, so I am like, मैं तो ऐसा हो गया हूँ ऐसे, I am like, मैं तो ऐसा हो गया हूँ। और अब पास्ट की बात कर रहे हैं, मैं तो ऐसी हो गई थी, I was like, इस तरीके से। सो मैं ऐसी थी, I was like oh my god, ठीक है। कहाँ है ये, तो कहाँ है ये, तो ये जो सेंटेंस है ये कहाँ है, ये सेंटेंस इस तरीके से है। सो सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है, लेकिन सवाल पूछा जा रहा है। सो क्वेश्चन वर्ड, फिर मेन वर्ड और फिर किसकी बात कर रहे हैं। सो क्वेश्चन वर्ड है कहाँ, वेयर, फिर मेन वर्ड is, फिर इट जिसकी बात करें। वेयर is it, ये कहाँ है।
मैं आ रही हूँ, ये तो सिंपल है, आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस सेंटेंस है, I N G लगेगा एक्शन की फर्स्ट फॉर्म में और helping verb is M R. So doer main word action, doer मैं आई, फिर आई के साथ एम, फिर आना है एक्शन यहाँ पे कम, कम में I N G लग गया coming. So I am coming, मैं आ रही हूँ। अगले दिन मैं सुभाष घई के पास गई। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और सीखने को मिलेगी। अगले दिन नेक्स्ट डे मैं सुभाष घई के पास गई, ठीक है। सो I went, मतलब ये सेंटेंस तो आपको पास्ट इंडेफिनिट ही है कि मैं उनके पास गई। सो I did go आना चाहिए, डूअर मेन वर्ड एक्शन, लेकिन डिड छुप गया गो के अंदर, गो की सेकंड फॉर्म बन गई went. I went to Subhash Ghai's. अब ये जो घई के बाद एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है? किसी के यहाँ जाना, किसी के पास जाना। जैसे हम हिंदी में भी बोलते हैं ना कि मैं डॉक्टर के जा रहा हूँ। अब मैंने यहाँ पे क्लियर ही नहीं किया कि मैं डॉक्टर के क्लिनिक जा रहा हूँ, डॉक्टर के घर जा रहा हूँ, बस इतना बोलते हैं मैं डॉक्टर के जा रहा हूँ, डॉक्टर के पास जा रहा हूँ। तो इस पास के लिए नियर वियर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा आप एपोस्ट्रोफी एस पे ख़त्म कर सकते हो। जैसे हिंदी में मैंने कुछ नहीं बोला कि मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ, मैं डॉक्टर के घर जा रहा हूँ, मैंने सिर्फ इतना बोला डॉक्टर के जा रहा हूँ। सो इंग्लिश में भी इस तरीके से सीधा सा एपोस्ट्रोफी एस लगा के ख़त्म कर देते हैं, ठीक है। So next day I went to Subhash Ghai's, तो सुभाष घई के पास गई, सुभाष घई के यहाँ गई, इस तरीके से। मैं हमेशा से सलमान खान की बहुत बड़ी फ़ैन रही हूँ। अब देखो यहाँ पे रहा है रही है का सेंस आ गया। कंफ्यूजन ये हो सकती है कि ये तो प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस सेंटेंस है ना, यहाँ पे हमेशा से एक पीछे से सेंस आ गया, एक टाइम का सेंस मिल गया यहाँ पे। और मैंने बताया हुआ है चाहे मेंशन हो या ना हो कि कब से, बचपन से, दो साल से, पाँच साल से, दो हज़ार बारह से, चाहे ये चीज़ मेंशन भी ना हो तब भी सिंस फॉर का यूज़ होता है। सॉरी <laughs> सिंस फॉर का यूज़ नहीं होता है, लेकिन तब भी वो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस सेंटेंस होते हैं, हैज़ बीन have been का यूज़ होता है। अगर मैं बोलूँ कि I am waiting, या फिर अभी मैं बोलूँ कि I am making a video, ठीक है, और अगर मैं बोलूँ कि I have been making videos, तो जिसका जब मैंने बोला I have been making videos तो वो समझ में आ जाता कि मैं कुछ टाइम से वो चीज़ करता हुआ आ रहा हूँ। तो यहाँ पे इसने बोला मैं हमेशा से सलमान खान की बहुत बड़ी फ़ैन रही हूँ। तो इस हमेशा के लिए तो मैं ऑलवेज़ का यूज़ कर दूंगा, लेकिन सेंटेंस आपका जो बनेगा ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस बनेगा। So I have always been a fan, या फिर I have always been a huge fan, मैं हमेशा से एक बहुत बड़ी फ़ैन रही हूँ ऑफ सलमान खान, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से सेंटेंस बनेगा, ठीक। So I have always been a huge fan of Salman Khan, मैं सलमान खान की हमेशा से ही बहुत बड़ी फ़ैन रही हूँ।
वीर के बाद काफ़ी आलोचना हुई, ठीक है। अब इस सेंटेंस को आप चाहो तो पास्ट इंडेफिनिट में बना दो, क्योंकि देखो हुई, ये तो एक तरीके से एक्शन तो आ गया, तो ये सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है कि वीर के बाद काफ़ी आलोचना हुई, after Veer lots of criticism happened, ठीक है, इस तरीके से सेंटेंस बन सकता है। और अगर सेंटेंस को चाहो तो आप सिंपल पास्ट में बना सकते हो कि वीर के बाद बहुत सारी आलोचना थी, तो प्रेजेंस एग्जिस्टेंस की बात कर दी, there was से भी बना सकते हैं, देयर का यूज़ करेंगे उसके बाद मेन वर्ड आ जाएगा। सो आफ्टर वीर, वीर के बाद काफ़ी आलोचना हुई थी, there was a lot of criticism, ठीक है, a lot of criticism happened, ठीक है, ऐसे भी सेंटेंस बन सकता है एक्शन अगर आप लगाना चाहो तो। अब यहाँ पे मैंने सिंपल प्रेज-, सिंपल पास्ट में रख दिया है कि वीर के बाद काफ़ी आलोचना हुई थी, after Veer there was a lot of criticism. किन्हीं कारणों से फिल्म ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, ठीक है, तो ये जो सेंटेंस है ये भी आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है और नेगेटिव वाला सेंटेंस है कि अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। So doer main word not action, so doer कौन है? फिल्म, फिल्म ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। सो फिल्म, फिर did main word, फिर नॉट और फिर एक्शन। एक्शन क्या है? डू, मतलब अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। परफॉर्म भी आप लगा सकते हो, ठीक है, कि film did not perform well, लेकिन बहुत एक कैजुअल अप्रोच में डू भी यूज़ कर देते हैं कि, अ, film did not do well, film did not perform well, ऐसे दोनों तरीके से बन सकता है। So film did not do well कि फिल्म ने अच्छा नहीं किया किन्हीं कारणों से, फॉर what ever reason, मतलब कोई भी कारण हो, फॉर what ever reason, ठीक है। अगर मैं बोलूँ कि यार तो किस, तूने कोई भी कारण रहा हो, तूने उसको मारा, मतलब तूने उसको मारा, किसी भी कारण से मारा, लेकिन वो सही नहीं है। So for whatever reason you hit him but that is not good, ऐसे हम बातों को बोलते हैं। सो किन्हीं कारणों से फिल्म ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, film did not do well या फिर film did not perform well for whatever reasons. सारी और सारी प्रतिक्रिया मुझ पर आ गई। अब ये जो प्रतिक्रिया होती है ना यहाँ पे, ठीक है, इसको हम वैसे बोलते हैं बैकलैश, ठीक है, बैकलैश। और सारी प्रतिक्रिया मुझ पर आ गई। सो देखो, और के लिए एंड लगाया, साइड में रख दो, सेंटेंस है सारी प्रतिक्रिया मुझ पर आ गई, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, ठीक है, क्योंकि आना यहाँ पे एक्शन लग गया। So doer main word action, doer कौन है, ठीक है, सारी प्रतिक्रिया जो, जो आई वही तो डूअर है ना, तो कौन आई? सारी प्रतिक्रिया। सो ऑल दी बैकलैश, कि सारी प्रतिक्रिया, फिर डिड आएगा और फिर आएगा एक्शन, कि क्या है एक्शन, आना। So all the backlash did come आना चाहिए, लेकिन सिंपल है, डिड छुप गया कम के अंदर, सेकंड फॉर्म बन गई came. So all the backlash came on me, कि सारी जो चीज़ें थी वो मुझ पर आ गई, कि सारी प्रतिक्रिया मुझ पर आ गई, ठीक है, इस तरीके से सेंटेंस बना। तो यहाँ पे एक चीज़ और बताऊँ, मुझे जो लग रहा है, क्योंकि मुझे तो इस चीज़ को ही बताना पड़ रहा कि जैसे उन्होंने सामने से बोला है, जो चीज़ें उन्होंने बोली हैं मुझे तो वही ट्रांसलेट करके बतानी पड़ रही हैं। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो मैं सही कर देता हूँ, क्योंकि देखिए होता है कई बार, चाहे कोई भी सेलिब्रिटी हो कोई भी हो, ग्रामेटिकल एरर होते हैं बोलते हुए। मैं इसीलिए बोलता हूँ कि कभी इतना जज कर मत किया करो खुद को ग्रामेटिकल चीज़ों के ऊपर, खासकर स्पोकन में, कि आप जो, जो बोल सकते हो वो भी ना बोल पाओ। पूरा interviewenglish में था ये, लेकिन यहाँ पे देखो एक छोटी सी गलती है, केम ऑन मी की जगह केम एट मी आना चाहिए था, लेकिन इस चीज़ पे interview लेने वाले ने ज़रीन को कुछ भी नहीं बोला। तो ये छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं, आप इतना सोचना तब सही है जब आप कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, but if you are not preparing for any exam and you are just learning in order to speak fluently और in order to speak confidently, so I would definitely suggest you कि आप इन चीज़ों के बारे में इतना सोचना कम कर दीजिए कि आप अबाउट योर ग्रामर और all this prepositions and these things, आप सिर्फ बोलने पर भी ध्यान दीजिए। धीरे धीरे चीज़ें, और मैंने बताया हुआ है कि बुक्स पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि बुक पढ़ने से आपका सबकॉन्शियस माइंड ट्रेंड होगा, और जब आप कुछ गलत बोल रहे होगे ना तो आप बिना सोचे समझ जाओगे कि मैंने कुछ गलती की है, क्योंकि वहाँ से आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है ना वो सिग्नल देगा, क्योंकि आप बुक्स पढ़ पढ़ के सही ग्रामर को अपने दिमाग में डाले जा रहे हो बिना इस इंटेंशन के कि मैं सीख रहा हूँ, आप सीखते रहोगे। ठीक है, तो ये थे आज के इस वीडियो के बारे में सारे सेंटेंसेस और word. I hope this video was, uh, useful for you. अगर आप नए हैं, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.